Good morning all of you. BSc final में फर्स्ट बुक है inorganic chemistry और उसके अंदर इस प्रकार से ये पांच यूनिट्स हैं आपकी। इसके अंदर देखिए यूनिट फर्स्ट है वो है metal ligand bonding in transition metal complex और सेकंड के अंदर इन्हीं मेटल कॉम्प्लेक्स की थर्मोडायनेमिक और काइनेटिक प्रॉपर्टी है उसकी स्टडी करनी है। तो इस प्रकार से unit first, second, third, fourth, fifth ये पांच यूनिट होगी। इसमें फर्स्ट, सेकंड और फिफ्थ यूनिट है उसके क्या हैं, दो दो पार्ट हैं। इसमें आप आगे देखेंगे कि यूनिट फर्स्ट है वो क्या है, metal ligand bonding in transition metal complex. अब इसके अंदर आप देखेंगे कि सबसे पहले तो मेटल, ये ट्रांजिशन मेटल कॉम्प्लेक्स है ये होते क्या हैं। तो ट्रांजिशन मेटल्स कौन सी होती हैं, जो डी ब्लॉक की धातुएं होती हैं उनको संक्रमण धातुएं या ट्रांजिशन मेटल कहा जाता है। इसका कारण क्या है, क्योंकि डी ब्लॉक की जो धातुएं होती हैं उनमें परमाणु अवस्था में और आयनिक अवस्था में इनके डी कक्षक है वो पूर्ण रूप से भरे हुए नहीं होते हैं। इस कारण से इन्हें हम संक्रमण धातुएं कहा जाता है। ठीक है, इसके बाद देखेंगे इसके अंदर की जो ये डी ब्लॉक की धातुएं होती हैं वो लिगेंड के साथ में क्रिया करके जो संकुल बनाती हैं उन्हें संक्रमण धातु संकुल है वो कहा जाता है। तो इस यूनिट में सबसे पहले बीएससी फर्स्ट ईयर में जो आपके वीबीटी थी संयोजकता बंध सिद्धांत, उसकी लिमिटेशन यानी उसकी जो जो सीमाएं थी, उसकी जो कमियां थी, सबसे पहले पहला टॉपिक उन्हीं का है। तो इसमें limitation of valence bond theory यानी संयोजकता बंध सिद्धांत की कमियां। सबसे पहली कमी इसकी क्या है कि संक्रमण धातुओं के संकुल आयन है वो रंगीन क्यों होते हैं, इसकी व्याख्या वीबीटी के आधार पे नहीं की गई है। ठीक है, तो रंगीन क्यों होते हैं ये, इसकी व्याख्या किसके आधार पे की गई, सीएफटी के आधार पे। सीएफटी के अंदर इसमें क्या बताया गया कि संक्रमण धातुओं के जो संकुल होते हैं उनके अंदर सं-, अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है वो उपस्थित होते हैं। ये अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है वो किस में पाए जाते हैं, केंद्रीय धातु परमाणु या आयन के पास में। जब ये अयुग्मित इलेक्ट्रॉन निम्न ऊर्जा स्तर से उच्च ऊर्जा स्तर में जाएंगे, यानी ये संक्रमण धातु आयन है, केंद्रीय धातु परमाणु, उसके अंदर ये अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है। जब ये इलेक्ट्रॉन प्रकाश के दृश्य क्षेत्र से ऊर्जा का अवशोषण करके उच्च ऊर्जा स्तर पे जाते हैं, जहाँ पे ये क्या होंगे, अस्थायी होंगे। इस कारण से इलेक्ट्रॉन स्थायित्व प्राप्त करने के लिए वापस उच्च ऊर्जा स्तर से निम्न ऊर्जा स्तर में आते समय अवशोषित की गई ऊर्जा है उतनी ही ऊर्जा का वो क्या करेगा, उत्सर्जन करेगा। तो जिस कलर की प्रकाश के दृश्य क्षेत्र के जिस कलर की ऊर्जा का अवशोषण करके इलेक्ट्रॉन निम्न ऊर्जा स्तर से उच्च ऊर्जा स्तर में गया था, उसके पूरक रंग की ऊर्जा का उत्सर्जन करके इलेक्ट्रॉन उच्च ऊर्जा स्तर से निम्न ऊर्जा स्तर में आता है। इस कारण से संक्रमण धातुओं के जो संकुल आयन है वो रंगीन प्रकृति के होते हैं। लेकिन ये सब वीबीटी में नहीं बताया गया था, इसलिए ये वीबीटी की क्या होगी, एक कमी होगी। ठीक है, उसके बाद सेकंड लिमिटेशन वीबीटी क्या थी कि जो संक्रमण धातुओं के आयन हैं वो जब लिगेंड के साथ में जुड़ते हैं तो वे आंतरिक कक्षक संकुल कब बनाएँगे तथा बाह्य कक्षक संकुल कब बनाते हैं, इसकी व्याख्या वीबीटी के आधार पे नहीं की गई है। अब ये देखो, इसमें आंतरिक कक्षक संकुल क्या होते हैं और बाह्य कक्षक संकुल हैं वो क्या होते हैं। जब संकुल बनता है उस समय जब केंद्रीय धातु परमाणु या आयन है उसके आंतरिक डी कक्षक यानी एन माइनस वन डी कक्षक भाग लेते हैं तो बनने वाला जो संकुल है वो क्या हो गया, आंतरिक कक्षक संकुल। जैसे एग्जांपल देखो, संकरण यदि ये हो डी एस पी टू या फिर संकरण कौन सा हो D two S P three, तो ये क्या है, ये एस कक्षक यदि एन है तो ये डी कौन सा हो गया एन माइनस वन, और पी क्या है, पी और एस दोनों ही एन के हैं और इस डी के लिए क्या आएगा एन माइनस वन, जो केंद्रीय मुख्य परमाणु संख्या वो इसके लिए क्या आएगी एन माइनस वन। तो ये जो दोनों संकरण हैं वो यदि किसी संकुल के हों तो वो संकुल कैसा होगा, आंतरिक कक्षक संकुल होता है। तो जब केंद्रीय धातु परमाणु के आंतरिक डी कक्षक संकरण में भाग लेते हैं संकुल बनते समय, तो वो संकुल कैसा हो जाएगा, आंतरिक कक्षक संकुल है वो कहलाएगा। इसी प्रकार से बाह्य कक्षक संकुल क्या होता है कि जब संकुल बनते समय केंद्रीय धातु परमाणु है उसके बाह्य डी कक्षक यानी एन डी कक्षक भाग लेते हैं तो बनने वाले संकुल कौन से होंगे, बाह्य कक्षक संकुल होते हैं। तो बाह्य कक्षक संकुल कब बनेंगे, जब संकरण ये जो केंद्रीय धातु परमाणु है उसका संकरण क्या हो, या तो इसमें हो एस पी थ्री या फिर इसमें कौन सा हो S P three D two हो। तो इसके अंदर तो हालाँकि डी कक्षक नहीं है, लेकिन S P three D two के अंदर जो डी कक्षक है वो कौन सा है, एन डी, यानी इस डी कक्षक की जो मुख्य क्वांटम संख्या है वो वही है जो एस और इसे पी की है। इस कारण से इन दोनों संकरण वाले जो संकुल यौगिक होते हैं वो बाह्य कक्षक संकुल है वो बनाते हैं। लेकिन ये सब किसमें बताया गया था, सी एफ टी में बताया गया था, वी बी टी में बताया नहीं गया था। इस कारण ये वी बी टी की क्या होगी, एक कमी होगी। उसके बाद में नेक्स्ट देखें, इसके अंदर तीसरी कमी क्या है इसमें कि वी बी टी के आधार पे संक्रमण धातु आयनों के जो संकुल होते हैं उनकी चुंबकीय प्रवृत्ति की मात्रात्मक व्याख्या है वो नहीं की जा सकती है।
अब संकुल यौगिक होते हैं, उनकी चुंबकीय प्रवृत्ति है, उसकी मात्रात्मक व्याख्या किससे करते हैं, हम एक फॉर्मूला होता है, यानी कि जिन चुंबकीय गुण किन में पाए जाएँगे, जिनके अंदर अयुग्मित इलेक्ट्रॉन है वो पाए जाते हैं। तो इसका जो फॉर्मूला है वो सी एफ टी में दिया गया था। फॉर्मूला क्या था इसकी, mu is equal to root N N plus two, ये फॉर्मूला दिया गया था। ये यूनिट किसमें थी इसकी, बोर मैग्नेटोन, बोर मैग्नेटोन में। तो बोर मैग्नेटोन है वो चुंबकीय प्रवृत्ति क्या होगी, एक इकाई होगी। तो वीबीटी के वीबीटी के अंदर ये फॉर्मूला दिया हुआ नहीं था, तो वीबीटी के आधार पर हम जो संकुल यौगिक बनते हैं उनकी चुंबकीय प्रवृत्ति है, यानी कि उसमें कितने चुंबकीय गुण है इसकी व्याख्या नहीं कर सकते थे। इस कारण से वीबीटी है उसकी ये क्या होगी, कमी होगी। उसके बाद में नेक्स्ट देखें, इसमें फोर्थ लिमिटेशन इनकी कौन सी हो जाएगी कि वीबीटी से विद्युत उदासीनता के सिद्धांत को भी नहीं समझाया जा सकता है। अब ये विद्युत उदासीनता का सिद्धांत क्या था कि विद्युत उदासीनता का जो सिद्धांत था उसमें यह बताया गया था कि जब केंद्रीय धातु परमाणु लिगेंड से इलेक्ट्रॉन युग्म लेता है उपसह संयोजक बंध के द्वारा, तो किन लेने वाले पे क्या आएगा, नेगेटिव चार्ज। तो इस प्रकार से केंद्रीय धातु परमाणु के ऊपर नेगेटिव चार्ज आ जाता है, तो संकुल क्या होने चाहिए, अस्थायी होने चाहिए, लेकिन फिर भी संकुल क्या होते हैं, स्थायी होते हैं। इसका कारण क्या था कि उपसह संयोजक बन, बनने के परिणाम स्वरूप केंद्रीय धातु परमाणु पर जो ऋणावेश आता है वो अकेले केंद्रीय धातु परमाणु पर उपस्थित न होकर उस संकुल में उपस्थित जितने भी परमाणु हैं यानी लिगेंड हैं, केंद्रीय धातु परमाणु है, उनके ऊपर समान रूप से फैल जाता है। तो अब अकेले केंद्रीय धातु परमाणु पे ऋणावेश की मात्रा अधिक नहीं रही, इस कारण से संकुल यौगिक क्या होते हैं, स्थायी होते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट पांचवें इसके अंदर पश्च बंधन यानी वीबीटी के आधार पे हम बैक बॉन्डिंग को भी नहीं समझा सकते हैं। अब ये बैक बॉन्डिंग क्या थी कि संकुल यौगिक बनते समय क्या होता है, ये केंद्रीय धातु आयन और यहाँ पे क्या है, लिगेंड। अब इनमें क्या होता है कि लिगेंड है वो अपने लोन पेयर दे करके केंद्रीय धातु आयन के साथ में उपसह संयोजक बंध है वो बना लेता है। अब ये बॉन्ड किस तरफ से बन रहा है, लिगेंड इलेक्ट्रॉन दे रहा है, धातु है वो इलेक्ट्रॉन ले रही है। लेकिन इसी प्रकार से क्या होता है कि केंद्रीय धातु परमाणु के पास में रिक्त डी कक्षकों के साथ साथ में भरे हुए कक्षक भी होते हैं, इलेक्ट्रॉनों से भरे हुए। अब धातु क्या करेगी कि अपने जो भरे हुए कक्षक हैं उनसे इलेक्ट्रॉन है वो लिगेंड को दे देगी। इससे भी धातु और लिगेंड के बीच में क्या हो गया, बॉन्ड का निर्माण हो गया। तो ये वाला जो बॉन्ड है जिसमें धातु इलेक्ट्रॉन दे रही है और लिगेंड इलेक्ट्रॉन ले रहा है, जो कि इस उपसहसंयोजक बंध के विपरीत दिशा में बन रहा है। इस कारण से इस बॉन्ड को क्या बोलेंगे, बैक बॉन्ड है वो कहा जाता है। और इस बैक बॉन्डिंग को वीबीटी के आधार पे नहीं समझाया जा सकता है। ठीक है, इस प्रकार से ये वीबीटी की पांच लिमिटेशन हो गई। इन सभी कमियों को दूर करने के लिए सीएफटी का जो सिद्धांत है वो दिया गया था। ठीक है, अब पढ़ेंगे इसमें सीएफटी क्या है। ठीक है, तो अब ये क्रिस्टल क्षेत्र सिद्धांत है, उसको पढ़ने से पहले हम इसमें क्या पढ़ेंगे, शेप ऑफ डी ऑर्बिटल्स यानी डी कक्षकों की जो आकृति है वो पढ़ेंगे। अब हमें पता है डी कक्षक कितने होते हैं, पांच होते हैं, D X Y, D Y Z, D X Z, D X square Y square और डी जेड स्क्वायर। और अलग अलग नहीं देखें, एक साथ देखें तो डी कक्षक की आकृति कैसी होती है, डबल डम्बल शेप यानी कि द्विडम्बलाकार इसकी आकृति होती है, जिसमें चार लोब्स या चार पालियां होती हैं और चारों का आकृति है चारों की वो क्या होती है, एक जैसी होती है, यानी कोई बड़ी छोटी है वो नहीं होती है। अब इसमें जो डी ऑर्बिटल्स हैं वो दो प्रकार के होते हैं, यानी इन पांचों डी ऑर्बिटल्स को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहला पार्ट इसमें कौन सा है, टी टू जी ऑर्बिटल्स। ठीक है, टी टू जी ऑर्बिटल्स में ये तीन आएंगे शुरू वाले, D X Y, D Y Z और डी एक्स जेड। अब ये इनको टी टू जी और ई जी में क्यों विभाजित किया गया है, ये देखें इसमें कि टी टू जी ऑर्बिटल्स हैं, इनकी जो लोब होती हैं चारों वो अक्षों के बीच में स्थित होती हैं। ठीक है, अब इसमें सबसे पहला एग्जाम्पल देखो डी एक्स वाई का, तो इस प्रकार से तीन एक्सिस बनाई गई हैं। तो डी अक्स वाई इस कक्षक का नाम है, तो अक्स और वाई और पालियां कहाँ पे हैं, अक्षों के मध्य स्थित हैं। तो डी अक्ष वाई है, उसमें अक्ष एक्सिस ये है, वाई एक्सिस ये है, इस साइड में माइनस वाई, इस साइड में माइनस अक्ष। तो इसकी जो पालियां होंगी वो अक्ष और वाई के बीच में होंगी। तो यहाँ पे ये अक्ष और वाई के बीच में है और यहाँ पे ये कहाँ पे अक्ष और वाई के बीच में, और दूसरे वाली है वो इस साइड में होगी, ये वाली ये होगी। ठीक है, तो इन, इनकी पालियाँ हैं वो अक्षों के कहाँ होती हैं, बीच में। जो नाम होता है ना ऑर्बिटल का, जैसे एक्स वाई है तो एक्स वाई के बीच में होंगी, वाई जेड है तो वाई जेड के बीच में लोब होती है। अब देखिए इसके अंदर नेक्स्ट वाला, ये देखिए, अब ये सेकेंड एग्जाम्पल है, सॉरी इसमें ऊपर नाम कटा हुआ है। ये एग्जाम्पल किसका है, डी वाई जेड का है। तो इसमें देखिए वाई जेड नाम क्या है इसका, वाई जेड, तो इसकी लोब है वाई एक्सिस और जेड एक्सिस के क्या होंगी, बीच में होंगी। अब ये देखो इसमें ये वाई एक्सिस है और ये वाली जेड एक्सिस है, तो इसकी जो लोब है वो कहाँ पे है, ये रही वाई और जेड के बीच में। ठीक है, इसी प्रकार से नेक्स्ट एग्जाम्पल कौन सा है, डी अक्ष जेड। अब ये वाला है डी एक्स जेड, इसमें देखें आप इस वाले के अंदर डी अक्स जेड है। अक्स और जेड का मतलब इसकी जो लोब होंगी वो अक्स अक्सिस और जेड अक्सिस है उसके बीच में होंगी। ये अक्स अक्सिस है और ये जेड अक्सिस है। अब इसके अंदर देखेंगे, आप ये बोलेंगे कि इसके अंदर तो जो इसकी लोब है वो वाई एक्सिस के ऊपर है, एक्सिस के ऊपर नहीं है, क्योंकि अक्स और जेड एक्सिस है उसके बीच में वाई एक्स आता है। अब इसके अंदर यहाँ पे हम वाई एक्स को नहीं लिखें तो क्या होगा, इस साइड एक्स है और इस साइड क्या है, जेड है, बीचों बीच आएंगी तो बीचों बीच इसके क्या है, वाई एक्सिस है। इस कारण से डी अक्स जेड है उस कक्षक की जो लोब है वो वाई एक्सिस के ऊपर आती हैं। ठीक है, उसके बाद में नेक्स्ट देखें डी ऑर्बिटल्स का जो सेकंड टाइप है वो कौन सा हो जाएगा, इसमें ईजी ऑर्बिटल्स। ईजी ऑर्बिटल में बचे हुए दो लास्ट वाले हैं वो आएंगे, वो कौन कौन से हैं इसमें, डी एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर और डी जेड स्क्वायर। अभी इनमें और उनमें अंतर क्या होता है कि जो ईजी ऑर्बिटल्स हैं इनकी लोब यानी पालियाँ हैं वो अक्षों के ऊपर होंगी। टी टू जी की क्या थी, अक्षों के मध्य थी, और जबकि इनकी क्या होती हैं, अक्षों के ऊपर स्थित होती है। अब इसमें एग्जाम्पल देखें आप D x square Y square का, तो D x square Y square है, इसमें इसकी लोब देखें, ये एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है। इसमें नाम क्या है, एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, यानी दो लोब एक्स एक्सिस पे होंगी और दो लोब है वो इसमें वाई एक्सिस पे होती हैं। तो ये एक्स एक्सिस है तो इसके ऊपर ये होगी एक्स पे और ये वाली क्या होगी, वाई पे होगी। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, D x square Y square. अब इसके अंदर नेक्स्ट देखें, ये लास्ट वाला है D Z square. D Z square में जो लोब होंगी वो किस पे होंगी, केवल एक ही नाम है ना इसमें जेड, तो ये किसके ऊपर होंगी, जेड एक्सिस के ऊपर होंगी। अब आप बोलोगे इसमें दो ही लोब दिखाई दे रही हैं, तो ये जेड एक्सिस है ये वाली, तो इसमें एक बार तो हमने ऐसे बना लिया, दूसरी बार इसके ऊपर ही बनाना है तो वो दिखाई नहीं देता। इसका मतलब लोब कैसे, एक बार ऐसे वापिस इसी के ऊपर ऐसे होते हैं, इस कारण से इसको एक बार तो ऐसे लिखते हैं और दूसरे वाला जो इसके ऊपर ही है उसको बीच में ऐसे गोला लगा देते हैं। इसका मतलब है कि सेम ऐसी ही लोब इसके ऊपर फिर से होती है। ठीक है, गोला लगाओ ना, इसका मतलब ये चार लोब हैं, एक ऐसे same at is as it is इसके ऊपर ऐसे के ऐसे और होती हैं। ठीक है, तो ये होगी आपकी shape of a D orbitals. इसका जो नेक्स्ट पार्ट है उसके अंदर हम क्या पढ़ेंगे, सी एफ टी पढ़ेंगे कि सी एफ टी किसके द्वारा दी गई थी और सी एफ टी के जो पोस्टुलेट हैं वो कौन-कौन से हैं। देखिए इसमें सी एफ टी के जो पोस्टुलेट हैं वो कौन-कौन से होंगे इसके अंदर। सबसे पहले तो सी एफ टी किसके द्वारा दी गई थी, दो साइंटिस्ट हैं, हेंस बेथे और वॉन व्लेक के द्वारा है वो सी एफ टी दी गई थी। इसमें से जो हेंस बेथे है उसने सबसे पहले सी एफ टी दी थी, उसके बाद जो वॉन वलेक था उसने इसके अंदर कुछ इम्प्रूवमेंट या सुधार है वो किए थे। अब इसके अंदर क्या था, सी एफ टी के जो पोस्टुलेट है उसमें पहला इन्होंने इन दोनों वैज्ञानिकों ने सी एफ टी के अंदर क्या बताया था वो इसके अंदर लिखे हुए हैं कि इसने बताया कि जो संकुल यौगिक होते हैं जो केंद्रीय धातु परमाणु और लिगेंड से मिलकर बने हुए होते हैं उनके अंदर नेगेटिव आयन जो लिगेंड होते हैं ना उनको पॉइंट चार्ज या बिंदु आवेश के रूप में माना गया है। तो लिगेंड के रूप में क्या होंगे, या तो कोई नेगेटिव चार्ज वाला आयन होगा, जैसे कौन सा हो गया C N negative cyanide ion, ये लिगेंड के रूप में हो सकता है, या फिर इसके अलावा ओ एच नेगेटिव हो गया, जितने भी हेलोजन्स है वो इसके अंदर आ जाएंगे, जैसे एमाइड है, एन एच टू नेगेटिव ये हो गया। तो ये नेगेटिव चार्ज वाले जितने भी आयन हैं वो सारे के सारे इन संकुल यौगिकों में लिगेंड के रूप में होते हैं। लिगेंड के रूप में नेगेटिव चार्ज के अलावा कौन से आते हैं वो आ जाएंगे। इसमें सेकंड लिखा हुआ है एंड एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म वाले उदासीन अणु है वो होते हैं, यानी वे अणु, वे उदासीन अणु जिनके ऊपर एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म होता है वे भी इन संकुल यौगिकों में लिगेंड के रूप में कार्य कर सकते हैं। अब इसमें देखें कौन कौन से हो सकते हैं, जैसे एच टू आपके एच टू ओ में केंद्रीय धातु परमाणु उसके ऊपर क्या ये जो ऑक्सीजन है उसके पास क्या होते हैं, लोन पेयर होते हैं, तो ये लिगेंड के रूप में कार्य करता है। इसके अलावा हो गया एन एच थ्री, ये भी क्या होता है, इन एन एच थ्री में नाइट्रोजन परमाणु पे क्या है एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म है, तो ये भी किसके रूप में कार्य कर सकता है, एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म युक्त उदासीन लिगेंड की दो क्या हो जाएंगे, एग्जाम्पल हो जाएंगे। ठीक है, ये था इसका पहला पोस्टुलेट कि इन संकुल यौगिकों में नेगेटिव चार्ज वाले आयन और एकांकी इलेक्ट्रॉन युग्म युक्त उदासीन अणु हैं वो लिगेंड के रूप में व्यवहार करते हैं। ठीक है, उसके बाद में नेक्स्ट देखें इसके अंदर सेकंड, सेकंड पोस्टुलेट इसका क्या हो जाएगा कि केंद्रीय धातु परमाणु और लिगेंड है उसके बीच में केवल स्थिर विद्युत आकर्षण बल होता है, यानी इनके बीच में परस्पर कोई क्रिया नहीं होती है। तो इस बॉन्ड की प्रकृति कैसी हो जाएगी, आयनिक हो जाएगी, जो कि केंद्रीय धातु परमाणु और लिगेंड के बीच में बना हुआ होता है, ऐसा सी एफ टी में बताया गया था। ठीक है, उसके बाद में थर्ड कौन सा हो जाएगी इसकी, तीसरा पोस्टुलेट इसका है कि संकुल बनने से पहले यानी जब लिगेंड नहीं जुड़े हुए होते हैं उस समय केंद्रीय धातु परमाणु के पांचों डी कक्षकों की ऊर्जा क्या होती है, समान होती है। अब इसमें एक क्वेश्चन आता है कि समभ्रंश कक्षक या डीजनरेट ऑर्बिटल्स किसे कहते हैं, तो उसकी डेफिनेशन क्या हो जाएगी कि किसी भी धातु परमाणु या किसी भी परमाणु के समान ऊर्जा वाले कक्षकों को समभ्रंश कक्षक है वो कहा जाता है, चाहे वो डी कक्षक हो, चाहे वो पी कक्षक हो, चाहे वो एफ कक्षक हो। तो वही इसमें बताया गया कि संकुल बनने से पहले केंद्रीय धातु परमाणु के पांचों डी कक्षक समान ऊर्जा वाले या समभ्रंश कक्षक है वो होते हैं।
समान ऊर्जा वाले इसका मतलब वो एक ही एनर्जी लेवल में उपस्थित होते हैं। तो ये पाँच डी कक्षक हैं। इन पाँचों डी कक्षकों की ऊर्जा समान होती है, इस कारण से इनको क्या बोलते हैं? समभ्रंश कक्षक है वो कहा जाता है। यानी समान ऊर्जा वाले कक्षकों को समभ्रंश कक्षक कहा जाता है। लेकिन उस पर लिखा हुआ है कि लेकिन कॉम्प्लेक्स फॉर्मेशन के लिए, यानी जैसे ही संकुल बनता है, संकुल बनने के लिए क्या होगा कि लिगेंड है वो केंद्रीय धातु परमाणु के पास आएँगे जुड़ने के लिए, चाहे वो अक्षों की दिशा से आए, चाहे वो अक्षों के मध्य से आए। तो जैसे ही लिगेंड आते हैं मेटल आयन के पास में, धातु परमाणु के जो पाँचों डी कक्षक थे, समान ऊर्जा वाले समभ्रंश कक्षक थे, उनकी ऊर्जा समान नहीं रह पाती है तथा वे इन लिगेंडों के प्रतिकर्षण तथा आकर्षण से ये अलग अलग ऊर्जा वाले कक्षकों में विभाजित या विपाटित हो जाते हैं। अब इन लिगेंडों के आने से केंद्रीय धातु परमाणु के जो ये डी कक्षक दो विभिन्न ऊर्जा स्तरों में विभाजित या विपाटित हो जाते हैं। इसी क्रिया को क्रिस्टल क्षेत्र विपाटन कहा जाता है। ठीक है, उसके बाद में नेक्स्ट देखें, इसमें इसमें बताया गया है कि चार नंबर पोस्टुलेट इसका गया है कि इस विभाजन के बाद, यानी ये जो क्रिस्टल क्षेत्र विपाटन होता है जिसमें डी कक्षक दो अलग अलग ऊर्जा स्तरों में विभाजित हो जाते हैं, इसके अंदर कुछ डी ऑर्बिटल्स हैं वो औसत ऊर्जा स्तर से कम ऊर्जा वाले स्तर पे तथा कुछ डी ऑर्बिटल्स हैं वो उच्च ऊर्जा स्तर पे चले जाते हैं। अब ये वाला जो एनर्जी लेवल है ना, ये वाला ये वाला कब है? जब लिगेंड जुड़ने के लिए नहीं आए थे, जब केंद्रीय धातु परमाणु अकेला था, उस समय ये पाँचों डी कक्षक है वो समान ऊर्जा वाले समभ्रंश कक्षक थे। लेकिन लिगेंड जुड़ने के बाद में ये दो अलग अलग ऊर्जा स्तरों में विपाटित हो जाते हैं। तो कुछ ऊर्जा स्तर इसमें उच्च ऊर्जा स्तर पे चले गए, कुछ कक्ष डी ऑर्बिटल्स, और कुछ कहाँ पे हो गए, निम्न ऊर्जा स्तर पे आ गए। इसी को यानी डी कक्षकों के इस प्रकार से दो अलग अलग ऊर्जा वाले कक्षकों में विपाटित होने को क्या बोलेंगे हम, क्रिस्टल क्षेत्र विपाटन है वो कहा जाता है। तो ये वाले जो ऊपर वाले हैं वो औसत ऊर्जा स्तर से उच्च ऊर्जा स्तर पे चले गए, और ये टी टू जी वाले हैं यहाँ पे वो निम्न ऊर्जा स्तर पे आ गए हैं। अब हो सकता है टी टू जी ऊपर चले जाएँ, ई जी नीचे आ जाएँ, ये भी हो सकता है ई जी ऊपर चले जाएँ, टी टू जी नीचे आ जाएँ। ये किस प्रकार से होता है, यानी ये वाला तो होता है ऑक्टाहेड्रल अष्टफलक के संकुलों में, और ये वाला जो होता है विपाटन वो किसमें होता है, टेट्राहेड्रल यानी चतुष्फलकीय संकुलों में इस प्रकार का विपाटन है वो होता है। ठीक है, तो ये वाला किसमें हो जाएगा, ऑक्टाहेड्रल में, और ये वाला किसमें होता है, टेट्राहेड्रल। यानी ऑक्टाहेड्रल में ईजी कक्षक है वो ऊपर जाएँगे, टी टू जी वाले नीचे आएँगे, और टेट्राहेड्रल यानी चतुष्फलकीय के अंदर टी टू जी ऊपर आएँगे और ईजी वाले कक्षक है वो नीचे आएँगे। अब इसमें देखें आप, कि ईजी में कौन से हैं, पीछे वर्गीकरण बताया था डी कक्षकों का, ईजी में है D X square Y square और दूसरा है डी जेड स्क्वायर, और टी टू जी में कौन से आते हैं, तीन कक्ष। अब इसमें टी टू जी है उसके अंदर ये तीन लिखे हुए हैं ना, तो ये कौन कौन से हैं, D X Y, D Y Z और डी एक्स जेड। और ई जी में कौन से हैं, दो ही दो कक्षक, डी एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, दूसरा कौन सा है डी जेड स्क्वायर। पीछे बताया हुआ है वो, वहाँ से देख लें। उसके बाद में नेक्स्ट है इसमें ये एनर्जी लेवल दिखाया हुआ है यहाँ पे इसका, ये एनर्जी बढ़ रही है तो ये वाले उच्च ऊर्जा स्तर पे, यहाँ पे ये वाले निम्न ऊर्जा स्तर में है। इसी प्रकार से ये वाले यहाँ पे उच्च ऊर्जा स्तर में और ये वाले निम्न ऊर्जा स्तर में है, ठीक है। यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है डी जनरेट डी ऑर्बिटल्स यानी समभ्रंश से डी कक्षक जिनकी ऊर्जा क्या होती है, समान होती है। उसके बाद में नेक्स्ट देखें कि अब ये जो इलेक्ट्रॉन है, यानी यहाँ पे जितने भी इलेक्ट्रॉन हैं इसके अंदर वो इन कक्षकों में भरे जाएंगे, तो उन्हीं का क्रम बता रखा है कि अब इन विपाटित कक्षकों में इलेक्ट्रॉन हुंड के नियमानुसार भरे जाते हैं। सबसे पहले हमने केमिस्ट्री पढ़ा था ना कि इलेक्ट्रॉन और कक्षकों में किस प्रकार से भरे जाएंगे, तो उसके लिए एक नियम दिया गया था, हुंड का नियम। क्या था ये कि इलेक्ट्रॉन है वो कक्ष कक्षकों में इलेक्ट्रॉन ऊर्जा के बढ़ते हुए क्रम में भरे जाते हैं, यानी पहले इलेक्ट्रॉन निम्न ऊर्जा वाले कक्षकों में जाते हैं, उसके बाद इलेक्ट्रॉन उच्च ऊर्जा स्तर में भरे जाते हैं। तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन पहले इसमें आएंगे कम ऊर्जा वाले में, उसके बाद में आएंगे इसमें, इस वाले के अंदर पहले ईजी में और उसके बाद में टी टू जी में। अब इसके अंदर देखो आप, मान लीजिए यहाँ पे कितने इलेक्ट्रॉन हैं, दो इलेक्ट्रॉन हैं, दोनों इलेक्ट्रॉन पहले कहाँ पे जाएंगे, इस साइड में तो इसमें जाएंगे और इस साइड में इसमें भरे जाएंगे। यदि तीन होते तो एक दो तीनों इसमें, इस वाले के अंदर दो भरेंगे, उसके बाद इलेक्ट्रॉन कहाँ पे जाएंगे वो लिगेंड की स्ट्रेंथ के आधार पर देखा जाएगा। यदि वो आगे की बात है और उस एक लाइन देखो इसके अंदर, यदि लिगेंड कैसा हो, प्रबल क्षेत्र का हो, तब तो इलेक्ट्रॉन है वो तीसरा यहीं आएगा, लेकिन यदि इलेक्ट्रॉन दुर्बल क्षेत्र से होता है तो तीसरा इलेक्ट्रॉन कहाँ पे आएगा, यहाँ पे आएगा, ठीक है। उसके बाद में लास्ट लाइन लिखी हुई इसके अंदर कि इलेक्ट्रॉनों के अधिक संख्या में कम ऊर्जा वाले ऑर्बिटल में, यानी यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉन है वो सबसे पहले कम ऊर्जा वाले में जाएंगे। जब इलेक्ट्रॉन है वो औसत ऊर्जा स्तर से कम ऊर्जा वाले इन कक्षकों में आता है तो यहाँ पे उसकी ऊर्जा ज़्यादा थी इसके अंदर, यहाँ आएगा तो उसकी ऊर्जा क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। तो इलेक्ट्रॉन यहाँ से निम्न ऊर्जा वाले कक्षकों में आते समय अधिक मात्रा जो अतिरिक्त ऊर्जा होती है उसका क्या करता है, उत्सर्जन करता है। तो इलेक्ट्रॉनों की अधिक संख्या में कम ऊर्जा वाले कक्षकों में चले जाने पर अधिक मात्रा में ऊर्जा मुक्त होती है, जिसे हम क्रिस्टल क्षेत्र स्थायीकरण ऊर्जा कहा जाता है। और इस ये जो ऊर्जा होती है क्रिस्टल क्षेत्र स्थायीकरण ऊर्जा, उसको हम इंग्लिश में क्या बोलते हैं, सी एफ S E crystal field stabilization energy. और किसी भी संकुल के बनने में इस एनर्जी की वैल्यू यानी क्रिस्टल क्षेत्र स्थायीकरण ऊर्जा का मान जितना अधिक होता है, उस संकुल की ऊर्जा उतनी ही कम होगी तथा वह संकुल उतना ही अधिक स्थायी होता है। ठीक है, इसके बाद जो नेक्स्ट है वो कल पढ़ेंगे। Thank you.